माध्यमिक शिक्षा मंडल ने गत 24 अप्रैल को 10वीं और 12वीं की मुख्य परीक्षा का परिणाम घोषित किया है। घोषित परिणाम के तहत राज्य स्तरीय प्रवीण सूची में जगह बनाने वाले रीवा के छात्रों को सम्मानित किया जाना है। यह छात्र सम्मान समारोह आगामी 1 मई को कलेक्ट्रेट के मोहन सभागार में दोपहर 12 बजे से होगा। समारोह में शामिल होने वाले छात्रों व संबंधित अभिभावकों को जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय में 30 अप्रैल यानी कि आज तक पहुंचना होगा ताकि उन्हें कार्यक्रम से अवगत कराया जा सके। गौरतलब है कि माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा जारी परिणाम में रीवा की छात्रा अंशिका मिश्रा ने बारहवीं गणित समूह से प्रदेश की मेरिट में पहला स्थान प्राप्त किया है। अंशिका ने 500 में से चार सौ तिरानवे यानी कि अंठानवे दशमलव छह प्रतिशत अंक प्राप्त किए। ऐसे ही कक्षा बारहवीं की प्रदेश मेरिट में जिले की अंशिका समेत सात छात्रों ने स्थान बनाया है। इसके अलावा कक्षा दसवीं की प्रदेश मेरिट में भी जिले के 12 छात्रों ने जगह बनाई है। गौरतलब है कि सत्र 2023-24 की दसवीं बारहवीं की यह परीक्षा माध्यमिक शिक्षा मंडल ने गत 5 फरवरी से आरंभ कराई थी, जो 14 मार्च तक चली। माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा जारी परिणाम के अनुसार कक्षा बारहवीं में जिले के साठ दशमलव सात नौ प्रतिशत छात्र उत्तीर्ण हुए। ऐसे ही दसवीं के कुल छप्पन दशमलव आठ शून्य प्रतिशत छात्र सफल हुए। बहरहाल अब इन उत्कृष्ट छात्रों को जिला कलेक्टर के द्वारा सम्मानित किया जाएगा ताकि अन्य छात्रों को भी प्रोत्साहन मिल सके। बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा नाम स्वाति है और आप देखते रहिए Vindhya Times.